जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Education Key86 में। देखिए, बिहार में दरोगा की बहाली का 1275 पदों का जो प्रक्रिया है वो अब अपने अंतिम चरण में है, लेकिन यहाँ पर नई बहाली की चर्चा को लेकर छात्र जो है लगातार मांग कर रहे हैं कि यहाँ पे नई बहाली का नोटिफिकेशन कब तक जारी किया जाएगा। तो सभी कोई समझ रहे हैं, इन सभी चीज़ों को जान भी रहे हैं कि जो BPSSC है यानी कि बिहार पब्लिक सर्विस ऑर्डिनेट जो सर्विस कमीशन है, इनके पास नोटिफिकेशन अब तभी आएगा जब जो है लोकसभा का इलेक्शन समाप्त हो जाएगा। आपको बता दें कि अभी आने वाले समय में और भी बहालियां हैं, उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे कि bihar si में कितनी वैकेंसीज अभी और आ सकती हैं। लेकिन एक समस्या के ऊपर चर्चा करना बहुत ज़रूरी हो गया यहाँ पर उन छात्रों के लिए जो छात्रों के लिए ये नोटिफिकेशन 8 अप्रैल को जारी किया गया था। मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी बनाया था, उसमें बताया था कि जो आपका, अ, पीईटी को लेकर यहाँ पर उन छात्रों से जो कि ओबीसी से बिलोंग करते हैं या फिर अगर आप EWS कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, उनका जो है एनसीएल और EWS का सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है। उसका cut off डेट 1 अगस्त 2023 रखा गया है, जिसको लेकर यहाँ पर समस्याएं उठी हैं। अब पहले इस चीज़ को समझते हैं कि ओबीसी में कौन-कौन सी कैटेगरीज आती है, कौन-कौन सी जो है जाति के वर्ग के छात्र जो आते हैं। तो देखिए, बीसी कैटेगरी को ना बिहार में दो भागों में बांटा गया है ओबीसी को, एक बीसी वन और एक बीसी टू करके बांटा गया है, जिसमें कि आप लोग को अगर आप एनसीएल के तहत नॉन क्रीमी लेयर के तहत आते हैं, यानी कि आपकी जो, अ, एनुअल इनकम है पारिवारिक वो 8 लाख से कम होनी चाहिए, तभी जो है आप इसका जो है यहाँ पर सर्टिफिकेट बनवाते हैं और आप इसके लिए एप्लीकेबल होते हैं। नहीं तो अगर आपका एनसीएल वाला जो सेक्शन नहीं सेलेक्ट करते हैं आप, यहाँ पे फॉर्म भरते समय आपने देखा होगा कि आपसे एनसीएल पे या ओबीसी पे इन्होंने क्लिक करवाया होगा, बट वहाँ पे उस समय फॉर्म भरते समय ये डॉक्यूमेंट्स नहीं लिए गए थे, क्योंकि ऐसा होता है कि जब आपका फाइनल, अ, सिलेक्शन हो जाता है, अ, मेंस में, उसके बाद जब आप पीईटी क्लियर करते हैं तब आपसे जो है ये एनसीएल के सर्टिफिकेट मांगे जाते हैं आपसे। तो अब यहाँ पर एक नोटिफिकेशन आया हुआ है, इस नोटिफिकेशन को हम लोग यहाँ पे Download कर लिए हैं और इस चीज़ को समझने का थोड़ा आप भी प्रयास कीजिएगा। देखिए, यहाँ पर एक चीज़ लिखा गया है कि स्नातक परीक्षा और समकक्ष जो भी उत्तीर्णता परीक्षा का जो न्यूनतम योग्यता है उसका भी कट ऑफ तिथि 1 अगस्त 2023 है। ये तो बिल्कुल सही है, लेकिन उन छात्रों के लिए जो छात्र यहाँ पर जो है बिलोंग करते हैं, अ, ओबीसी से, क्योंकि देखिए जो छात्र एससी एसटी से आते हैं या यूआर कैटेगरी से आते हैं उनके लिए ऐसा कोई इकोनॉमिकल, अ, अगर हम देखें तो, अ, सर्टिफिकेट नहीं मांगा जाता है। बस यहाँ पे दो लोगों से अगर आप जनरल कैटेगरी में भी हैं और EWS को यहाँ पे कैटेगरी में आप अपना फॉर्म भरे हैं, तब आपसे यहाँ पे आपसे आपका जो है, अ, जो वित्तीय प्रमाण पत्र है वो मांगा जाता है। दूसरा है कौन, तो ओबीसी वाले छात्र। ओबीसी में एक तो बीसी कैटेगरी वन यानी कि ईबीसी और एक बीसी कैटेगरी टू जो कि बीसी टू कहलाते हैं, वो छात्र आते हैं। अब जिस भी कैटेगरी में आप हैं, अगर आप इसके तहत एनसीएल में आते हैं, आपने क्लिक किया है फॉर्म भरते समय, तब आपको जो है कहीं ना कहीं बीसी कैटेगरी का बेनिफिट मिलेगा। अगर आपने नहीं किया है क्लिक वहाँ पे तो है यहाँ पे आपको जो है जनरल में ही ट्रीट किया जाएगा। बस आप ओबीसी में आएंगे, आपको एज में छूट मिलेगा, उसके अलावा नहीं। लेकिन यहाँ पे कट ऑफ का जब बारी आएगा, यानी कि जब आपका मेरिट बनेगा, तो उस समय चीज़ों को बेनिफिट थोड़ा मिलता है, आरक्षण का लाभ मिलता है। अब ये छात्र परेशान क्यों है एनसीएल को लेकर? क्योंकि देखिए यहाँ पर एक नोटिफिकेशन में चर्चा लिखी गई है कि क्रीमी लेयर में नहीं आने वाले संबंधी प्रमाण पत्र है ना, यानी कि नॉन क्रीमी लेयर की बात हो रही है, जिसमें कि पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी कि बीसी टू और ईबीसी जो है ये बिलोंग करते हैं छात्र यहाँ पे, उनको एनसीएल प्रमाण पत्र चाहिए। यहाँ पे महिला अभ्यर्थी हैं तो आपका जो है क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र का जो है वो पिता के आधार का होना निर्गत जरूरी है, यहाँ पर मान्य रखा गया उसको। ये प्रमाण पत्र जो है विज्ञापन में वर्णित कट ऑफ एक अगस्त 2023 को आच्छादित होना चाहिए, यानी कि एक अगस्त 2023 से पहले का होना चाहिए, ये ध्यान रखिएगा। लेकिन यहाँ पर एक चीज़ और इनको मेंशन करना था इस चीज़ को लेकर कि चूँकि देखिए जो भी एनसीएल सर्टिफिकेट बनते हैं वो कब बनते हैं, एनसीएल यानी कि ये भी आपका एक वित्तीय प्रमाण पत्र है, या EWS कैटेगरी का जो भी प्रमाण पत्र बनता है वो भी एक वित्तीय प्रमाण पत्र है, यानी कि आपके सालाना इनकम पारिवारिक कितना है ये बताया जाता है। अब जब भी देखिए EWS को इंट्रोड्यूस किया गया था 2019 में, उसके बाद हर साल जो है यहाँ पर आप लोगों से EWS का सर्टिफिकेट मांगा जा रहा है। तो आप कब से कब तक, तो एक अप्रैल, चूँकि हमारा नया साल जो शुरू होता है वो एक अप्रैल से, एक अप्रैल 2000, मान लीजिए अगर 24 का है तो 24 से लेकर 1 अगस्त 2024 के बीच का होना चाहिए, यानी कि इस डेट से पहले का होना चाहिए। तो ये ध्यान रखिएगा। अभी क्या हो रहा है कि एक अगस्त 2000 जो तेईस है ये तो पार हो चुका है, चूँकि एक अगस्त 2023 ही लिखा गया है यहाँ पर, है ना। अब यहाँ पर ये प्रक्रिया लेट हुई है, ये आयोग यहाँ पर जो है इस बहाली की प्रक्रिया को लेट कर चुका है, इसलिए इस डेट को यहाँ पर एक अगस्त 2024 कर देना था, है ना, कि उस बीच से पहले का, क्योंकि वैसे भी वो जब नया एनसीएल बनवाने जाएंगे या EWS सर्टिफिकेट बनवाने जाएंगे तो इस साल का उनका वित्तीय प्रमाण पत्र उनका लगता। तो इस चीज़ को यहाँ पर लेकर छात्र परेशान है कि उनका जो है, मान लीजिए कि अगर एक अगस्त 2023 जब हमारा दौड़ होता तब हम लोग बनवाते हैं, जाहिर सी बात है जब भी आप बहाली की प्रक्रिया में यहाँ पे शामिल होते हैं तभी आप जाके अपना सर्टिफिकेट वगैरह सब कुछ तैयार करवाते हैं। तो यहाँ पर आयोग के ऊपर प्रेशर डालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस चीज़ को समझे आयोग और इसके प्रति जो है यहाँ पर संज्ञान ले और उन छात्रों की समस्याओं को समझे। और ऐसा नहीं है कि देखिए आप एससी कैटेगरी से आते हैं, एसटी कैटेगरी से आते हैं या यूआर कैटेगरी में आते हैं तो आप इनका सपोर्ट ना करें।
बिल्कुल सपोर्ट करें, क्योंकि देखिए जब भी बहाली की प्रक्रियाओं के ऊपर कोई आरोप या प्रत्यारोप लगता है या फिर अगर वो बहाली फंसती है तो सभी छात्र मिलकर यहाँ पर उसके लिए आंदोलन या प्रोटेस्ट भी करते हैं। तो उसी तरह जब किसी एक छात्र का या किसी एक वर्ग के छात्र पर भी ऐसी समस्याएं आ रही हैं तो शायद अब मुझे लगता है कि आप लोगों को भी सपोर्ट करना चाहिए और आयोग को यहाँ पर जो है ट्वीट करके, ट्वीट के माध्यम से या आयोग जाकर ही, है ना, आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में वहाँ पे आयोग पे थोड़ा दबाव तो देना ही चाहिए, क्योंकि देखिए अभी लोकसभा का इलेक्शन भी है और अभी इन सभी चीज़ों पे कार्य हो नहीं रहा है। लेकिन इसी बीच में आप लोग का फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट होना है। अब वहाँ पे जो छात्र हैं वो अपनी समस्याओं को तो रखेंगे ही, क्योंकि अभी जब यहाँ पर बहाली की प्रक्रिया होगी और यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे जब, है ना, डीबी होगा आपका, तो उस समय आपका बहुत सारे छात्र ऐसे होंगे जिनका कि एक अगस्त 2023 से बाद का होगा वहाँ पे उनका। और ज़रूरी भी है चूँकि अब ये 2024 चल रहा है तो एक अप्रैल और से लेकर 2024 से लेकर एक अगस्त 2024 इसको कर देना चाहिए, ताकि छात्र अपना जो है सर्टिफिकेट बनवा लें, वित्तीय प्रमाण पत्र बनवा लें और वो लेके जाए। तो इसी के बिहाफ में हमने ये वीडियो बनाया है यहाँ पर इन सभी चीज़ों को लेकर। अब थोड़ा चर्चा हम लोग करते हैं यहाँ पे कि जो नई बहाली की प्रक्रिया है, है ना, कि बिहार में और कितनी बहाली आने वाली है या आ सकती हैं। तो बिल्कुल देखिए अभी जैसे ही जो bihar SI का इतिहास कहता है कि जैसे ही आपका मेंस क्लियर ख़त्म हो जाता है या मेंस का एग्ज़ाम ख़त्म हो जाता है, पीईटी की प्रक्रिया शुरू होती है, तो नोटिफिकेशन जारी कर दिए जाते हैं अगली वैकेंसीज़ का। लेकिन बीच में इस बार तो इलेक्शन पड़ गया है और संभावित भी है यहाँ पर कि जो बहाली की प्रक्रिया आने वाली थी वो रुका हुआ है। लगभग 2000 से भी ज़्यादा नए पद आने वाले हैं बिहार दरोगा को लेकर, तो कितने आ सकते हैं? तो देखिए मैं एक आंकड़ा बता रहा हूँ जो कि बिहार पुलिस वर्ग को लेकर जो अभी हाल ही में जातीय जनगणना हुई है उसके बाद से हर एक क्षेत्र में जो है पुलिस वर्ग के पुलिसकर्मियों की संख्या बढ़ाने की भी चर्चा हुई है। यहाँ पर bihar SI की अगर हम बात कर लें तो bihar SI में टोटल वैकेंसीज अभी और बिहार सॉरी बिहार CSBC और बीपीएसएससी की बात करें तो दरोगा और सिपाही की जो बहाली आने वाली है उनको टोटल मिला के अभी भी सड़सठ हज़ार सात सौ पैंतीस जो आपके आंकड़े बता रहे हैं, ये संख्या खाली है, ये संख्या भरी जानी है नई वैकेंसीज को लेकर। तो इसमें अभी अगर हम बात करें नए चरण में अगर बहाली आती है तो टोटल अगर नंबर ऑफ सीट की बात करें तो चौबीस हज़ार दो सौ उनहत्तर सीटों का जो है सृजन होना है, जो कि इस साल आपका आ सकता है। अब इस चौबीस हज़ार दो सौ उनहत्तर में जो है आपको बता दें कि नई कांस्टेबल की रिक्रूटमेंट जो है लगभग उन्नीस हज़ार चार सौ उनहत्तर है। ये नई बहाली की, इसका एक न्यूज़ अपडेट भी आया था हाल ही में, मैंने आपको न्यूज़ अपडेट दिखाया भी था, है ना। उन्नीस हज़ार चार सौ उनहत्तर सीट जो है ये रिकमेंडेड है। मैं इक्कीस हज़ार तीन सौ नौ पदों की जो बहाली है उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, ये तो बहाली इस साल हो जाना है, लेकिन इसी साल ये बहाली को भी होना था, चूँकि ये बहाली का प्रक्रिया लेट हुआ, पेपर लीक हुआ और ये पेपर अधर में अभी फंसा हुआ है। इसका एग्ज़ाम कब होगा ये भी आपको मैं बता दूं कि अभी CSBC के हाल ही में एक टेंडर जारी किया गया है, उस टेंडर में बताया भी गया है कि यहाँ पे जल्द से जल्द इसका जो है टेंडर खत-, पास किया जाए। और आप लोग एक चीज़ और देखेंगे यहाँ पर CSBC की वेबसाइट पे, जब आप इसकी वेबसाइट पे आएंगे तो ये टेंडर वाला जो सेक्शन है यहाँ पे क्लिक करके ज़रूर देख लीजिएगा कि आज, अ, अभी 14 अप्रैल को एक टे-, यहाँ पे नोटिफिकेशन दिया गया है कि जो टेंडर दिया गया था इस बहाली की प्रक्रिया को कराने को लेकर उसको वापस किया जाता है, है ना। कारण इसके पीछे क्या है कि इलेक्शन, है ना, ये बताया गया है और आचार संहिता है यहाँ पर, जिस कारण से ये जो है आपका इसको वापस लिया गया इस टेंडर को। तो जैसे ही ये इलेक्शन ख़त्म होगा उसके बाद आपका नया टेंडर जारी किया जाएगा और उसके अनुसार जो है आपसे बिड मांगी जाएगी। तो ये ऑफिशियल वर्क है, तो ये चीज़ें दर्शा रही हैं यहाँ पर कि कार्य प्रगति में है, ये परीक्षा भी जल्द होनी है। तो ये परीक्षा कब तक हो जाएगी, ये परीक्षा संभवतः आपको बता दें कि मोस्ट प्रोबेबली ये सितंबर तक जो है ये करा ली जाएगी। तो आप अपनी तैयारी में लगे रहिए जितने भी छात्र CSBC की तैयारी कर रहे हैं। और अगर हम बिहार दरोगा की अगर हम जहाँ पे बात कर रहे थे तो उन चौबीस हज़ार चार, चौबीस हज़ार दो सौ, अ, उनहत्तर सीटों में से अब नई जो कांस्टेबल की बहाली है वो उन्नीस हज़ार चार सौ उनहत्तर सीटें हैं ये। और यानी कि इस, अ, सिपाही भर्ती फेज 2 की बात करें तो यहाँ पे उन्नीस हज़ार चार सौ उनहत्तर सीटें और आनी है। और वहीं पे दरोगा की बात करें हम यहाँ पे तो बाईस सौ सैंतालीस पदों की बहाली, ये नई एसआई की बहाली आ सकती है इस बार। तो ये कब तक आ जाएगी, तो जैसा कि इलेक्शंस ख़त्म होगा और चूँकि आपको बता दें कि बिहार में भी विधानसभा के इलेक्शन 2025 में ही है, तो बम्पर वैकेंसीज निकाली जाएगी, ये आप भी जानते हैं। और इन बहाली की प्रक्रियाओं का जो है नोटिफिकेशन आपको अगस्त या सितंबर में देखने को मिल सकता है, तो इसकी तैयारी के लिए भी आप लगे रहिए। और इसके साथ साथ ड्राइवर की भी वैकेंसीज आने वाली हैं दोस्तों, तो जिसमें कि 2800 पद बताए जा रहे हैं कि लगभग यहाँ पर बिहार सिपाही और बिहार दरोगा के लिए यहाँ पर ड्राइवर की वैकेंसीज भी अपडेट की जाएगी। तो ये भी अपडेट आएगा और ये भी नोटिफिकेशन आपको जल्द देखने को मिल सकता है। अगस्त सितंबर तक का इंतज़ार कीजिए कि तब तक आपके नोटिफिकेशन आएंगे। लेकिन हाँ, आपको अपनी तैयारी में लगे रहना है, तैयारी करते रहना है, तभी जाके कहीं ना कहीं आपको सक्सेस मिलेगा। और इन सब की तैयारी के लिए आप हमारे Telegram पे जुड़िए, जहाँ पे डेली आपको मॉक टेस्ट करवाए जा रहे हैं, क्यूजेस करवाए जा रहे हैं। तो आप लोग लगातार जुड़े रहिए और हमारे साथ बने रहिए। फिलहाल अगली वीडियो में मिलेंगे दोस्तों जल्द ही। जय हिंद।